हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope आपका दिन आज अच्छा गया हो। ऐसे ही हम आज सीखेंगे multiplication of any number with one series. किसी भी नंबर का मल्टीप्लिकेशन करना हो वन की सीरीज के साथ। वन की सीरीज मतलब one, eleven, one hundred eleven, one thousand one hundred eleven, ऐसे कोई भी आगे हम जा सकते हैं। तो ऐसा कैसे कर सकते हैं, चलो सीखते हैं उसका फर्स्ट एग्जाम्पल के साथ। हमने लिया है फर्स्ट एग्जाम्पल 63 मल्टीप्लाई 11। इसमें क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 11 है, इसलिए दो बार वन वन है, तो हमें एक बार ज़ीरो आगे और पीछे लगाना है। पर कहाँ पे, ये देखिए, हमें जो ये नंबर है 63 यहाँ पे है, उसके आगे और पीछे ज़ीरो ज़ीरो लगा देना है। मैंने वन ज़ीरो क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे दो बार है। अब दो बार वन वन है, इसलिए हमें दो दो की पैर बनानी है। एक पैर बनी थ्री और ज़ीरो की, इस पैर बना के हमें प्लस करना है। Three plus zero three, six plus three, ये एक पैर बनी, इन दोनों का प्लस करते हैं नाइन, और तीसरी पैर बनी ज़ीरो प्लस सिक्स सिक्स। बस आ गया आपका आंसर। वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, 481 मल्टीप्लाई 111। इसमें यहाँ पे देख रहे हो आप तीन बार वन है, तो हम ज़ीरो कितने लेंगे, दो। तो 481 के आगे पीछे दो दो ज़ीरो, और तीन बार वन है तो हम तीन तीन की पैर बनाएंगे। जैसे इन तीनों की पैर बनाएं, पीछे से स्टार्ट करते हैं, one plus zero plus zero, answer आ गया वन। दूसरी पैर बनाते हैं, इसमें इस ज़ीरो को साइड कर देना है, आगे के तीन लेने हैं, एट वन एंड ज़ीरो, इसकी पैर बनाएंगे, इसका आंसर आ जाएगा प्लस करके नाइन। अब इस ज़ीरो को साइड कर देना है। अब इन तीनों की पैर बनानी है हमें, फोर एट एंड वन, इन तीनों का प्लस करेंगे तो आंसर आ जाएगा थर्टीन। अब यहाँ पे तो हम सिर्फ तीन लिखेंगे, वन को हम कैरी कर देंगे।
अब वापस इस वन को कंसिडर नहीं करना है। ज़ीरो फोर एट इन तीनों को करना है, एक पेयरिंग करनी है। एट प्लस फोर ट्वेल्व और ट्वेल्व प्लस वन जो हमें कैरी करनी थी यहाँ पे तो यहाँ पे आ गया थर्टीन। वापस यहाँ पे हम वन कैरी कर देंगे थर्टीन का वन। अब इन तीनों की पेयर करेंगे तो यहाँ पे फोर, ज़ीरो ज़ीरो और वन तो आंसर आ जाएगा फाइव। तो ये आ गया आपका आंसर। ऐसे ही हमारा थर्ड एग्जाम्पल है, इसमें चार बार वन है तो हम 385 को आगे पीछे तीन तीन ज़ीरो लगा देंगे और पैर कितनी पैर में कितने नंबर लेंगे हम? चार नंबर लेंगे, जैसे कि ये फाइव ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये बनी एक पैर, है ना? एकदम आसान तरीका। तो ऐसे ही अलग अलग पैर बना के अलग अलग नंबर को ट्राई करके आप मुझे इसका आंसर बताइए, ठीक है? Thank you, stay tune.
Hello everyone, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.